चलिए आज हम करेंगे क्लास टेंथ मैथ्स का सैंपल क्वेश्चन पेपर से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। सीबीएसई के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं उनमें से ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको अच्छी तरीके से आना चाहिए। तो देखिए क्वेश्चन में हमसे कहा गया है एक एपी है जिसका जनरल टर्म, जिसका जनरल टर्म है फोर एन प्लस थ्री। आपने याद रखना है जनरल टर्म से हम एपी के जनरल टर्म से सभी टर्म्स को निकाल सकते हैं, उनको बना सकते हैं, ठीक है। तो देखिए एपी का जनरल टर्म हमें गिवन है फोर एन प्लस थ्री, हमने एपी का कॉमन डिफरेंस फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम जनरल टर्म को यहाँ पर नोट डाउन करते हैं। तो जो जनरल टर्म हमें गिवन है वो गिवन है फोर एन प्लस थ्री। चलिए अब हम इस जनरल टर्म से फर्स्ट टर्म को बनाते हैं, फर्स्ट टर्म को फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। अब देखिए जनरल टर्म हमारे पास में है फोर एन प्लस थ्री। अगर हम एन की जगह पर वन पुट अप कर ले तो हमारे पास में first term of the AP आ जाएगा। तो हम एन की जगह पर वन को पुट अप करेंगे, हाँ, तो फर्स्ट टर्म हमारे पास में एपी का आ जाएगा। अब देखिए फोर वन जब फोर होता है, फोर प्लस थ्री हो जाएगा हमारे पास में सेवन, तो फोर प्लस थ्री हो जाएगा सेवन, तो फर्स्ट टर्म हमारे पास में आ जाएगा सेवन। चलिए अब हम सेकंड टर्म को भी बना लेते हैं। फर्स्ट टर्म तो हमने बना ही लिया है ना। सेकंड टर्म को बनाना है तो हमें एन की जगह पर टू पुट अप करना पड़ेगा इस जनरल टर्म में। तो यहाँ पर है फोर एन, तो हो जाएगा फोर इंटू टू, प्लस में थ्री है तो प्लस में थ्री आ जाएगा। फोर टू जा एट होता है, एट में थ्री जोड़ लो तो कितना आएगा, इलेवन आएगा। तो सेकंड टर्म हमारे पास में आ गया इलेवन, फर्स्ट टर्म हमारे पास में आ गया seven, first term seven, second term eleven आ गया। अब देखिए हमने निकालना है कॉमन डिफरेंस, हमने निकालना है कॉमन डिफरेंस, तो हमने निकालना है कॉमन डिफरेंस, है ना। अब आपने याद रखना है कि कॉमन डिफरेंस को हम डी से डिनोट करते हैं, एंड कॉमन डिफरेंस को निकालने के लिए हम एपी के कोई भी दो कंसेक्यूटिव टर्म लेते हैं एंड बाद वाले टर्म से पहले वाले टर्म को माइनस करके हम कॉमन डिफरेंस को निकालते हैं। तो यहां पर अभी हम सेकंड टर्म ए टू में से फर्स्ट टर्म ए को माइनस करके कॉमन डिफरेंस को निकालेंगे, ठीक है। तो सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करके हम कॉमन डिफरेंस को निकालने जा रहे हैं। सेकंड टर्म हमारे पास में है इलेवन, फर्स्ट टर्म हमारे पास में है सेवन, तो इलेवन माइनस सेवन यहां पर हमको करना पड़ेगा जो कि आएगा फोर। तो हमारे पास में एपी का कॉमन डिफरेंस आ गया फोर, ठीक है, फोर आ गया ना यहाँ पर। तो जो ये बी ऑप्शन है जिसमें हमें फोर गिवन है वो इस क्वेश्चन के लिए सही ऑप्शन है। तो हम लिखेंगे देयरफॉर जो करेक्ट ऑप्शन है, जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बी, जिसमें हमें गिवन है फोर। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।